हेलो दोस्तों आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सस्क्राइब करें ताकि हमारे हर वीडियो आप तक पहुंचे आज हम बनाएंगे सत्तु पूरी चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इसके लिए कटोरी चना के सत्तु लिए है एक प्याज लिए है अधरक का टुकरा लैसुनेग गाठ चार हरी मिर्च आधा निमूग सबको काट लेंगे सबजिया हम काट लिए है अब इसका मसाला बनाएंगे इस बरतन में सत्तु डाल देंगे सत्तु को हम चार लिए थे यह हम मिर्चा के अचार लिए है इसी मिर्चा के तेल को हम डाल देंगे एक छोटा सा मिर्चा भी डाल देंगे इसमें क्याइब के छोटा चमच मंगरेल जेवाइन है इसको हां से रगणका डाल देंगे इसमें कस्व भगी अच्छा आता है हजमा के लिए बहुत ही अच्छा आदरक कटा हुआ डाल देंगे लासुन कटा ह přिर सबiltने हरेमिर्च डाल आधा नेमु का रस डाल देंगे इसमें दो चमाच सरसो तेल डाल देंगे हम एक छोटा चमाच नमक डाल रहे हैं आप अपना स्वाद अंसार डाल लीजिएगा अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे मिला लेंगे अच्छे से थोड़ा थोड़ा पाने डाल कर अच्छे से मिक्स करना है पानी नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा डालना है देखिए मिक्स हो गया है इस तरह जब हो जाए समझेगा कि हो गया है आधा किलो आटा लिये हैं गेहूं का अब इसको गूथ लेंगे कि आटी अच्छे से देखिए आटा हम गूथ ली हैं ना ज्यादा कड़ा होना चाहिए ना ज्यादा मुलाएं मेडियम में आटा ऐसे गूथना है अब पेड़े काट लेंगे इस साइज का पेड़ा काट लेंगे सत्तू पोड़ी बनाने के लिए लोई लेली है इसको ऐसे अमठाक साहरे गहरा काटोरी जैसा कर लेंगे ऐसे अब इसमें सत्तू भर देंगे एक बड़ा चमच सत्तू भर दिया है अब इसको चारो तरफ से मोड़कर ऐसे घुमा देंगे बंद कर देंगे इसे चारो तरफ से ऐसे पेड़ा जी से बना देंगे तब इसमें पर्थन हलका लगा देंगे ऐसे इसको चारो तरफ से पहला लेंगे अमड़ी के साहरे अब इसको बेलां से बेल देंगे हलका पोड़ी के जैसे सेप दे देंगे इसको देखिए इसी तरह सारे सत्तू पोड़ी बेल लेंगे तेल घरम हो गया है अब आज को मेडियम कर लेंगे सत्तू पोड़ी टमने के लिए अब पोड़ी को डाल देंगे तेल में फेज़नार कर दोड़ी ताद साथ के ने टृड़ी तök गया देंगे निदीन इसको पहलाए तक तुपूडी को पलट कर दोनों तरफ से पका लेंगे देखिए कितने अच्छे से सक्थूपूडी पूल रही है देखिए सुनेहरा रंका हो गया है अब इसको निकाल लेंगे इसी तरह सारे सत्तु पूड़ी तलकर निकाल लेंगे किया हमारी अकी तभर्ब। से थो टूझो झाल को मनलेखंडें। कि सारे हमारे सत्तु पुड़ी तैयार हो गया है आपको हम तोड़ कर दिखा रहे हैं देखिए कितने अच्छे से बना हुआ है देखिए अंदर तक सत्तु गया है इसका पुरा भरा हुआ है बहुत ही सोप्ट बना है एक बर जरूर आप ट्राइ किजिए गा और हमें कॉमेंट किजिए हमारी रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें सेयर करें और हमारे चैनल को सस्क्राइब करें